यकीन को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। यकीन को इंग्लिश में आप बिलीफ, फेथ या श्योरनेस कह सकते हैं। बिलीफ, फेथ या श्योरनेस। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि सफलता प्राप्त करने के लिए खुद पर और अपने कार्यों पर यकीन रखना महत्वपूर्ण है, तो आप कह सकते हैं To achieve success it is important to believe in yourself and your actions. To achieve success it is important to believe in yourself and your actions. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसे अपनी मेहनत पर पूरा यकीन था, तो आप कह सकते हैं he had full faith in his hard work. He had full faith in his hard work.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।